Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the calcium oxalate crystals. Calcium oxalate crystal के जो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर की जो डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है लाइक जीपेट का एग्ज़ाम है, नाइपर का एग्ज़ाम है, एज वेल एज डीआई के आप एग्ज़ाम देखें, एज वेल एज जो गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के एग्ज़ाम्स कंडक्ट होते हैं उसके अंदर जो pharmacognosy का माइक्रोस्कोपी वाला जो पोर्शन है उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं और उसमें स्पेशली ये जो टाइप्स होते हैं CALCIUM OXALATE CRYSTAL के और उसके related example of that particular herbal drug वो पूछा जाता है कि कौन सी ड्रग के अंदर कौन से टाइप के CALCIUM OXALATE CRYSTAL प्रेजेंट है। तो ये जो टाइप्स होते हैं अलग अलग CALCIUM OXALATE CRYSTALS के, उसके बेसिस पे जो MCQ specially multiple choice questions exam में पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक काफ़ी आईएमपी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम कहें, because अब तक की हुई बहुत सारी एग्जामिनेशंस के अंदर हर बार यहाँ से क्वेश्चंस पूछा ही जाता है किसी न किसी तरीके से कि जितनी भी अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होती है उसमें pharmacognosy का ये पॉइंट या फिर ये जो हम टॉपिक कहे तो काफ़ी आईएमपी है। तो शुरू करते हैं ये वीडियो लेक्चर में। EXPERT LECTURE BY AMAR sir, Mister Amar M Rawal, B Pharm M Pharm Pharmaceutics assistant professor, founder of PharmaRocks. So thank you friends for being one lakh family of PharmaRocks. Subscribe करिए चैनल, प्रेस करिए बेल आइकॉन, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PharmaRocks. अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आपको डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप कॉन्सेप्ट क्लियर करिए CALCIUM OXALATE CRYSTAL के बारे में। तो जब हम स्लाइड प्रिपेयर करते हैं माइक्रोस्कोपी की स्टडी करने के लिए, कि समझो कि आपको किसी भी हर्बल ड्रग का दिया है सेक्शन, किसी भी हर्बल ड्रग के आपको टीएस लेने हैं या मतलब कि उसके आपने तैयार किए हैं अलग अलग सेक्शन, या फिर सेकंड थिंग कि आप उसकी पाउडर स्टडी कर रहे हैं, आप कर रहे हैं उसकी पाउडर स्टडी। तो जैसे आप माइक्रोस्कोपी के अंदर अलग अलग कैरेक्टर्स देखते हैं कि समझो कि आपको स्टार्च ग्रेन देखने हैं तो उसके लिए जो है वो आप स्टेनिंग रिएजेंट यूज़ करते हैं आयोडीन। क्या आयोडीन वाली जब आप स्लाइड प्रिपेयर करते हैं तो अंडर द माइक्रोस्कोप आपको स्टार्च ग्रेन देखने को मिलते हैं पर्पल कलर के।
Same like that second concept में आपको समझाऊँ तो जब आपको फाइबर्स वगैरह देखने होते हैं तो फाइबर्स देखने के लिए आप फ्लोरोग्लूसिनॉल प्लस एच सी एल इसका जो मिक्सचर होता है वो यूज़ करते हैं और आपको पिंक कलर के फाइबर्स जो है वो देखने को मिलते हैं आपके सेक्शन के अंदर एज वेल एज आपके पाउडर के अंदर। इसी तरह से थर्ड जो है कैरेक्टर की वो है CALCIUM OXALATE CRYSTAL. तो CALCIUM OXALATE CRYSTAL के लिए आप अलग-अलग जो है वो reagents यूज़ करते हैं, लाइक Acetic acid यूज़ किया जाता है, एज वेल एज एच सी एल भी यूज़ किया जाता है उसके लिए, Sulphuric acid यूज़ किया जाता है। तो ऐसे अलग-अलग reagents यूज़ करके हम स्लाइड तैयार करते हैं, वो स्लाइड को अंडर द माइक्रोस्कोप स्टडी करते हैं। तो उस वक्त आपको हम, अ, हमें अलग-अलग तरीके के जो CALCIUM OXALATE CRYSTAL होते हैं वो देखने को मिलते हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो अलग-अलग शेप वाले जो CRYSTALS हमें देखने को मिल रहे हैं स्लाइड के अंदर, तो ये आप देखोगे तो जैसे कोई नीडल हो वैसे नीडल जैसे शेप के आपको CRYSTALS देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे अलग-अलग टाइप के CALCIUM OXALATE CRYSTALS हमें देखने को मिलते हैं। तो calcium oxalate crystal formation in a plant appears to play a central role, कि अलग-अलग हर्बल ड्रग्स के अंदर CALCIUM OXALATE CRYSTAL उनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो उनका रोल क्या है, तो उनके बहुत सारे अलग-अलग functions हैं। तो they play a important role in a variety of important functions, कि हर्बल ड्रग के जो कुछ इंपॉर्टेंट functions होते हैं उसके अंदर उनका इम्पोर्टेंस रहता है। सबसे पहले तो tissue calcium regulation, कि जो हर्बल ड्रग्स के अंदर या फिर प्लांट के अंदर जो अलग-अलग टिश्यूज होती है तो उसके अंदर कैल्शियम के रेगुलेशन के लिए CALCIUM OXALATE CRYSTALS उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। सेकंड देखें तो प्रोटेक्शन फ्रॉम herbivory. थर्ड चीज समझे तो Metal detoxification उसके लिए एक इम्पोर्टेंट है, और evidence is mounting to support ascorbic acid as a primary precursor to oxalate biosynthesis, कि oxalate biosynthesis की जो प्रोसेस होती है उसके लिए जो हम कहें प्राइमरी precursor, तो ये इसके भी एविडेंस है कि evidence is mounting to support ascorbic acid as a primary precursor to oxalate biosynthesis. तो ये जो CALCIUM OXALATE CRYSTAL जो फॉर्म होते हैं उसके ये इंपॉर्टेंट रोल होते हैं इन प्लांट। तो calcium oxalate crystal are the consider as a excretory product of the plant metabolism. कि जब प्लांट के अंदर मेटाबॉलिज्म होता है तो जब एक्सरे एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट हम देखें कि जैसे एक्सक्रिएशन जब हमारे अंदर भी होता है कि हमारे अंदर हम देखते हैं कि चार प्रोसेस हम समझते हैं कि absorption, distribution, metabolism and excretion. तो प्लांट के अंदर भी जब एक्सक्रिएशन जब होता है तो एक्सक्रिएशन प्रोडक्ट के तौर पे हमें उसकी जो अलग-अलग सेल्स होते हैं टिश्यूज़ के अंदर ये CRYSTALS फॉर्म हुए देखने को मिलते हैं और ये क्रिस्टल को हम कहते हैं CALCIUM OXALATE CRYSTAL की। ये अलग-अलग जगह पे हमें ये डिफरेंट क्रिस्टल जो देखने को मिल रहे हैं that are the calcium oxalate crystal. They occurs in different forms and provide valuable information for identification of crude drugs in entire and also in a powder form. तो अभी जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में ही एक, अ, इंट्रोडक्शन दिया कि जब आप किसी हर्बल ड्रग की पाउडर स्टडी कर रहे हैं या फिर एंटायर आप उसकी स्टडी कर रहे हैं, उसका टीएस लिया है आपने, किसी सेक्शंस लिए हैं, तो पाउडर स्टडी के अंदर आप फाइबर्स देखते हैं as well as xylem phloem जैसे कैरेक्टर्स उसके अंदर चेक करते हैं, स्टार्च ग्रेन चेक करते हैं। सेम लाइक दैट प्रैक्टिकल के दौरान इंपॉर्टेंट होता है CALCIUM OXALATE CRYSTALS को भी चेक करना। तो CALCIUM OXALATE CRYSTAL जब आपको डेवलप करने होते हैं लेबोरेटरी के अंदर तो उसके लिए ज़रूर पड़ता है स्टेनिंग रिएजेंट्स का। तो जब आपको पाउडर फॉर्म या फिर एंटायर सेक्शन को डिटेक्ट करना है और उसके अंदर आपको चेंज चेक करने हैं CALCIUM OXALATE CRYSTAL, तो उस पर से ये एक पॉइंट समझिए कि आइडेंटिफिकेशन कि they occurs in different forms, मतलब कि डिफरेंट टाइप्स के होते हैं calcium oxalate crystal and provide valuable information for identification of crude drug in entire and powder form. कि समझो कि आपको किसी एक्स, एक्स ड्रग का पाउडर दिया है कि ये पाउडर जो है वो आपके लिए अननोन पाउडर है। अब आप उसके CALCIUM OXALATE CRYSTAL की स्टडी करते हैं तो उस पर से आपको अंदाज़ आएगा कि कौन से टाइप के क्रिस्टल आपको देखने को मिले और उस पर से आप टेंटेटिवली अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो ड्रग कौन सी हो सकती है। तो वो हम आगे एक टेबल देखेंगे, उससे आपको काफ़ी पता चलेगा। तो STAINING रिएजेंट की हम बात करेंगे किस तरह से हम स्टेन करें, तो अभी मैंने समझा तो उस तरह से Acetic acid, कि Acetic acid के अंदर CALCIUM OXALATE जो है होता है इनसॉल्युबल। फिर Caustic alkali है कोई भी तो उसके अंदर भी वो इनसॉल्युबल होता है। थर्ड Hydrochloric acid के जिसके अंदर ये सॉल्युबल हो जाते हैं। Hydrochloric acid के अंदर CALCIUM OXALATE CRYSTAL जो है वो हो जाते हैं सॉल्युबल। एंड फोर्थ हम देखें that is Sulphuric acid 60% W by W weight by weight, उसके अंदर भी soluble and on standing replace by needle of calcium sulphate. और आप उसको पहले तो Sulphuric acid के अंदर क्रिस्टल सॉल्युबल हो जाएँगे और सॉल्युबल होने के बाद समझो कि आप उसको रखते हैं एटलीस्ट 10 टू 15 मिनट, तो on standing it is replace by needles of calcium sulphate, कि जो आपको, अ, अंडर द माइक्रोस्कोप जैसे नीडल्स जैसा आपको देखने को मिलता है, तो that means they are calcium sulphate. तो कैल्शियम सल्फेट, अ, क्यूब फॉर्म हुआ तो Sulphuric acid डालने से CALCIUM OXALATE जो था वो, अ, कैल्शियम सल्फेट के अंदर कन्वर्ट हुआ और अब जो आपको नीडल शेप के जो CRYSTALS देखने को मिलते हैं that are a calcium sulphate. तो ये बात थी जब आप यूज़ करते हैं Sulphuric acid as a reagent. Acetic acid use करते तो आपको अलग-अलग शेप के देखने को मिलते हैं based on the drug. Caustic soda के अंदर भी इनसॉल्युबल होते हैं क्रिस्टल, इसलिए आपको क्रिस्टल अच्छे से फॉर्म होते हैं और आपको देखने को मिलते हैं। As well as Hydrochloric acid के अंदर वो हो जाते हैं सॉल्युबल। तो कई बार आपको साइनीनेस देखने को मिलती है आपके क्रिस्टल या फिर आपके पाउडर के अंदर की जो भी एक इंडिकेट करता है कि CALCIUM OXALATE के वो क्रिस्टल के क्रिस्टल जो है वो साइन देते हैं अंदर, तो उससे आपको पता चलता है रिगार्डिंग CALCIUM OXALATE CRYSTALS. तो ये वाला जो टेबल है वो मैं कहूँ तो very very most I M P for examination, कि यहाँ से जितने भी प्रीवियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उसमें क्वेश्चंस जो है वो पूछे गए। तो सबसे पहले देखिए आप कि type of CALCIUM OXALATE CRYSTAL, यहाँ पे उसके टाइप्स दिए हैं।
और सामने उसके एग्जाम्पल आपको अच्छे से याद रखने की जो प्रिज्म या फिर सिंगल क्रिस्टल जैसे CALCIUM OXALATE CRYSTAL आपको देखने को मिलते हैं क्विलेला बार्क के अंदर, लिकोराइस के अंदर, केसिया वुड है, हायोस्काइमस है, क्लाउ स्टॉक है, सेना है, कैस्केरा, रॉल्फिया, कुर्ची एंड कोका के अंदर। फिर जो क्लस्टर्स होते हैं, क्रिस्टल्स क्रिस्टल, तो वो सेना के अंदर देखने को मिलते हैं, स्ट्रोमेनियम लीफ के अंदर, रुबार्ब है, क्लव का पाउडर है या फिर क्लव के सेक्शन है, एंड वाइल्ड चेरी बार्क। फिर जो रोसेट क्रिस्टल कहे जाते हैं, रोसेट शेप के, तो रुबार्ब के अंदर अम्बेलीफेरस फ्रूट्स जैसे कि कोरिएंडर है, फेनल है, एनाइस है, सैलरी है, उसके अंदर। फिर एसिक्यूलर क्रिस्टल की जो रेफाइड्स कहते हैं हम, या फिर एसिक्यूलर क्रिस्टल, तो सिंगल एसिक्यूलर जेंटियन रूट के अंदर एंड सिनामन बार्क के अंदर एज वेल एज जेंटियन के अंदर and bundle of acicular squill and ipecac root के अंदर। तो ये इस क्वेश्चन यहाँ से कैसे पूछा जाता है ये समझिए कि bundle of acicular crystal are present in which of the following herbal drug, dash dash dash, which of the following. तो समझो कि आपको नीचे ऑप्शंस दिए हैं, एक स्क्विल दिया है, सिंकोना दिया है, बेलाडोना दिया है, डिजिटालिस। तो उस वक्त आपका करेक्ट आंसर रहेगा स्क्विल। या फिर रिवर्स भी पूछा जाता है कि cinchona content the which of the following type of calcium oxalate crystal. तो एक ऑप्शन है समझो कि calcium oxalate crystal are absent, एक ऑप्शन दिया है कि माइक्रो क्रिस्टल और क्रिस्टल सैंड और microsphenoid type of crystals are present, तीसरा दिया है रेफाइड्स और ऑप्शन डी दिया है आपको एसिकुलर क्रिस्टल। तो उस वक्त आप करेक्ट आंसर सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन बी कि माइक्रो क्रिस्टल और क्रिस्टल सैंड माइक्रोस्फेनोइड जैसे। तो इस तरह से आपको रेगुलरली ये जो है चीज़ उसका करना पड़ेगा रिवीजन, या फिर ये जो चीज़ है उसका एक आप चार्ट बना दो, एक अच्छे से वॉलपेपर जैसा बना दीजिए, और आपके स्टडी रूम के अंदर जब आप ये चार्ट या फिर वॉलपेपर लगाएँगे तो ये जो दोनों टेबल्स है कि ये है टेबल वन और सेकंड जो हमने देखा उसी का सेकंड पार्ट और ये टेबल टू।
तो ये जो दोनों टेबल्स है वो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है एग्जामिनेशन के लिए। तो एक अच्छे से आप इसका चार्ट बनाकर विथ एग्जाम्पल जब आप लगा देंगे तो उससे आपका जो रिवीजन है वो काफ़ी इजी हो जाएगा। एज वेल एज रेगुलर जितना भी आप उसके ऊपर नज़र डालोगे तो बिना किसी ट्रिक्स के भी डायरेक्टली आप रेगुलरली रिवीजन्स के कारण, ये एक ट्रिक भी नहीं, एक मेथड ऑफ स्टडी है, आइडियल मेथड जो हम कहें कि ideal method of study, because कई बार हम ट्रिक्स भूल भी जाते हैं और ट्रिक को अलग से याद करने के लिए टाइम वेस्ट करें, उससे अच्छा है कि डायरेक्टली ये पॉइंट्स को हम अच्छे से रिवीजन कर लें। कि जब आप क्लस्टर्स क्रिस्टल के बारे में स्टडी करते हो या फिर डायरी रोज आपके माइंड में एक बार आपके वॉलपेपर पे नज़र जाती है कि क्लस्टर्स में आप पढ़ते हैं सेना लीफ, स्टेमोनियम लीफ, रूबार्ब है, क्लव है, वाइल्ड चेरी, तो वो आपके माइंड में एक बार फिट हो जाएगा। सेम लाइक दैट समझो कि रोसेट के लिए आप देखते हैं कि रूबार्ब के अंदर रोसेट है, तो रूबार्ब के अंदर क्लस्टर भी देखने को मिलते हैं एज वेल एज रोसेट भी। फिर अम्बेलीफेरस फ्रूट है, तो अम्बेलीफेरस के अंदर आपको याद रह जाएगा कि उसके अंदर रोसेट टाइप के होते हैं। तो अम्बेलीफेरस फ्रूट तो आपको पता ही है कि जैसे फेनल है, एनाइस है, कोरिएंडर। तो यही एक मेथड है आइडियल कि जब आप उसका अच्छे से एक वॉलपेपर बना देते हैं, चार्ट बना देते हैं और वो आपके स्टडी रूम में लगा दीजिए और रेगुलरली ये पॉइंट का करिए रिवीजन। फिर अब समझिए डायग्रामेटिकली आपको देखने हो तो जो क्लस्टर्स टाइप के जो CALCIUM OXALATE CRYSTALS है कि जो सेना लीफ के अंदर होते हैं, स्ट्रेमोनियम के अंदर भी होते हैं, rhubarb, clove, wild cherry bark, तो वो इस तरह से हमें देखने को मिलते हैं कि जहाँ पे मैं येलो करूँगा वो है CALCIUM OXALATE CRYSTALS. इस तरह से सेल्स, टिश्यूज वगैरह के अंदर ये प्रेजेंट होते हैं कि जो हमने बात की अभी कि, कि जो एक्सक्रिएशन के दौरान जो प्रोडक्ट्स तैयार होती है वो होते हैं ये CALCIUM OXALATE CRYSTALS और एक आइडेंटिफिकेशन मार्क बनते हैं अलग-अलग हर्बल ड्रग्स के अंदर। लाइक समझो कि सेना लीफ का पाउडर है तो उसमें समझो कि आपको अंडर द माइक्रोस्कोप ऐसे CRYSTALS देखने को मिलते हैं, तो क्लस्टर्स टाइप के क्लस्टर, तो उस पर से आप अंदाज़ा लगाएंगे कि वो सेना लीफ हो सकता है। Same like that stramonium, rhubarb, clove और बाकी जो है वो दूसरे जो कैरेक्टर्स होते हैं कि लाइक स्टोमेटा है, ट्राइकोम्स है, उसके बेसिस पर बाकी का आप आइडेंटिफिकेशन करेंगे।
सेकंड हम देखें तो जो प्रिज्म्स देखें कि जैसे यहाँ पे देखिए कि जैसे प्रिज्म होता है लाइक that, यहाँ पे कि अलग अलग जो हमने प्रिज्म्स आप देखते हो तो प्रिज्म जैसे शेप के जो CRYSTALS होते हैं लाइक क्विलेला बार्क के अंदर, ल्यूकोराइस के अंदर, केसिया वुड है, हायोस्काइमस है, क्लव है, सेना, कैस्केरा है, रॉल्फिया है, कुर्ची है, कोका है वगैरह के अंदर ये टाइप के प्रिज्म जैसे CRYSTALS प्रेजेंट होते हैं कि जो हम प्रिज्म ड्रॉ करते हैं सेम लाइक that कि ये जो है वो प्लांट के अलग अलग टिश्यूज़ है, सेल वगैरह है, सेल है, टिश्यू, और उसके अंदर हमें इस टाइप के CRYSTALS देखने को मिलते हैं। फिर जो माइक्रोस्फेनोइड्स होते हैं कि सिंकोना एंड बेलाडोना के अंदर ही होते हैं कि माइक्रोस्फेनोइड्स टाइप के, ये जो बेलाडोना का जो हम प्लांट देख रहे हैं तो यहाँ पे जो हम ये जो देख रहे हैं कि इस टाइप का पूरा एक माइक्रोस्फेनोइड्स जो देखने को मिल रहा है सेंटर के अंदर, तो ये जो है माइक्रोस्फेनोइड टाइप के क्रिस्टल, माइक्रोस्फेनोइड टाइप के CALCIUM OXALATE CRYSTAL है ये। आगे देखिए आप तो रोसेट की जो यहाँ पे सेंटर में आप देख रहे हैं ये वाले, तो these are the rosette type, these are the rosettes in senna as well as in a rhubarb. कि रूबार्ब है, अम्बेलीफेरस फ्रूट है, कोरिएंडर है, fennel, anise and also in a senna. तो ये सभी ड्रग्स के अंदर रोसेट टाइप के CALCIUM OXALATE CRYSTALS जो है वो प्रेजेंट होते हैं कि जो हमें यहाँ पे उसके जो रोसेट डेवलप हुआ देखने को मिल रहा है यहाँ पे सेंटर के अंदर। तो इसे अलग अलग सेल्स के अंदर ये रोसेट्स टाइप के CALCIUM OXALATE CRYSTAL फॉर्म होते हैं जब उनको हम माउंट करते हैं इन्हें स्टेनिंग रिएजेंट। फिर टेट्रागोनल CRYSTALS के ये जो टेट्रागोनल शेप होते हैं ऐसे शेप के CRYSTALS ये हर्बल ड्रग्स के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। तो ये जो CRYSTALS है that are tetragonal type of various shape develop होते हैं। फिर माइक्रो CRYSTALS कि ये जो प्लांट का सेक्शन उसके अंदर ये जो अंदर की ओर ये जो हम देख रहे हैं कि जहाँ पे मैं येलो कर रहा हूँ तो वैसे CRYSTALS जो है वो आपको देखने को मिलते हैं और that are micro crystals which are present in a cinchona bark. कि यहाँ पे जो हम सिंकोना बार्क देख रहे हैं तो सिंकोना बार्क का पाउडर आप देखें तो उसकी पाउडर स्टडी के अंदर आपको ऐसे माइक्रो CRYSTALS जो है वो देखने को मिलेंगे।
फिर जो रेफाइड्स हम कहते हैं, एक स्पेशल कैरेक्टर्स कि कोको और कोकोयाम करके जो है प्लांट, तो उसके अंदर ऐसे इस टाइप के रेफाइड्स हमें देखने को मिलते हैं। तो ये एक उसका स्पेशल कैरेक्टर्स होता है कि रेफाइड्स डेवलप होते हैं किसी सेल के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, टिश्यू के अंदर या फिर उसके पाउडर के अंदर किसी भी हर्बल ड्रग के, तो वो कंफर्म करता है कोकोयाम। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट CALCIUM OXALATE CRYSTAL और उनके टाइप्स। तो most IMP topic for examination. Last में एक देख लीजिए एसिकुलर क्रिस्टल इन स्क्विल। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं एसिकुलर, कि जैसे ये जो एसिकुलर्स डेवलप हुए हैं लाइक that, और उसको आप सिंगल निकाल के देखो तो ये एक ये वाला, फिर ये जो एसिकुलर है, तो ये सब इस तरह से सेट हुए होते हैं। तो ऐसे क्रिस्टल जो है वो फॉर्म होते हैं कि समझो कि सिंगल हो तो दिए होगा सिंगल, ये ओनली एक ऐसा ही डेवलप हुआ है, तो that is single, that is in a gentian root and cinnamon bark के अंदर as well as in gentian. और बंडल ऑफ एसिकुलर, तो ये वाला जो है that is here, that is a bundle, ये वाला जो आप देख रहे हैं वो है बंडल ऑफ एसिकुलर्स, तो वो देखने को मिलते हैं स्क्विल के अंदर एंड इपेकाक रूट। तो ये है वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी कि ये पूछा गया है कि bundle of aciculars, bundle of aciculars are present in which herbal drug, that is squill and ipecac. तो ये वाला अच्छे से याद रखना है, एज वेल एज कि जो हमने अभी टेबल की जो स्टडी की थी डिटेल में वो भी आपको अच्छे से तैयार करना है। तो ये एक देख सकते हैं कि स्फेरो क्रिस्टल, तो ऐसे भी होते हैं कुछ ड्रग्स के अंदर स्फेरो क्रिस्टल किस तरह के, ये जो हम देख रहे हैं कि गुच्छे में जैसे हो वैसे स्फेरो क्रिस्टल कि कई बार स्फेरिकल भी बनते हैं as well as crystal type के, ये इस तरह से आपको देखने को मिलते हैं क्रिस्टल्स। तो ये थे स्फेरो क्रिस्टल टाइप के CALCIUM OXALATE CRYSTAL. तो ये था हमारा special lecture on CALCIUM OXALATE CRYSTAL। जरूर से व्हाट्सएप ग्रुप्स ज्वाइन करिए nine four two six one eight zero three six. Subscribe करिए चैनल, एक्सेस करिए test series, study material, video lecture on app PharmaRocks। Android phone है तो ऐप स्टोर पर से, एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए। Good luck and all the best.